भाई, एक चीज़ मैं बता रही हूँ ऑल मुझे पता है जो materialistic mentality and so called practical mentality के बंदे हैं, उनको ना समझ में आने वाली मेरी बात, लेकिन इस दुनिया में हर इंसान इक्वल है, बराबर है। बहुत से लोग मैंने देखे, मेंटालिटी देखी, जहाँ पे लोग दूसरों को उनकी पोस्ट से, उनके स्टेटस से, उनके हिसाब से डील करते हैं। लेकिन I agree कि हाँ, स्टेटस पोस्ट से थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है, आप एक लेमैन से बात करोगे तो फ़र्क तरीके से बात करोगे और एक पढ़े लिखे आदमी से बात करोगे एक फ़र्क तरीके से बात करोगे। लेकिन किसी बंदे को आप हीन भावना से देखो जस्ट because वो उस पोस्ट पे नहीं है, ऑल दो एजुकेटेड है, तो वो गलत है। अगर आप उसको इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स फील करा रहे हो कि वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया, खासकर कि ये जनरली हाउसवाइफ के साथ होता है जो कि नॉर्मली पोस्ट ग्रेजुएट्स होती हैं, पढ़ी लिखी होती हैं लेकिन नौकरी नहीं कर रही होती हैं, तो उनके काम को हमारे यहाँ बहुत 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 कम आंका जाता है। मतलब कि इतना कम कि पूछो मत। लेकिन अगर जो इंटेलिजेंट लोग होते हैं ना, तभी वो माँ का दर्जा सबसे ऊपर रखते हैं। हाउसवाइफ्स को अब वो इम्पोर्टेंस देने लगे हैं, क्योंकि उनको पता है कि भले ही वो काम एक डोमेस्टिक मेड कर सकती थी, लेकिन वो जो प्यार है, जो केयर है, जो आपका अपनापन है, वो एक नर्स, एक मेड आपको नहीं कर सकती। तो अब लोग अवेयर ज़रूर हो रहे हैं, लेकिन अभी भी है, बहुत कामों को छोटा समझा जाता है, बहुत कामों को नीचा समझा जाता है। सिर्फ हाउसवाइफ नहीं, मतलब स्वीपर्स के कामों को, इसको अगर एक दिन स्वीपर ना आए ना तो बेटा तुम कूड़ा उठाने खुद जाओगे ना तो तुम्हें सब पता चल जाएगा कि क्या एक्चुअली होता है। ठीक है, तो किसी को भी काम को कम मत समझो, किसी भी इंसान को कम मत समझो। काम करने का तरीका फ़र्क हो सकता है, वही काम कोई अच्छे तरीके से करता है और दूसरे गंदे तरीके से करता है, उस चीज़ पर उसको वैल्यू करो, ना कि उसके स्टेटस से वैल्यू करो।